आज के इस सिक्षा संबाद कारिकम में मैं आप सभी अध्यापगण का और अधिकारी कर्मचारियों का अभी नंदन कर रहा हूं स्वागत कर रहा हूं मुझे आज़ा है कि इस कोबिट की महामारी में आप स्वस्त होंगे और पूरा परवार आपका सुरक्षित होगा इस पीच अनिक बार मैं आपके साथ जुड़ा हूं हमारा सोबागय की आपके साथ राष्ट्रपती जी भी अनिक बार जुड़े हैं हमारे देश के सुसी प्रधालमंती कई बार जुड़े हैं हमारे बीचाए हैं और मैंने भी समय समय पर कई बार आप से सिदा बेमर्च करने की कोशिश की है और जब की कुरोना काल के इस महा संकट में जब चौरों तरफ हमारे सामने चुनोतियां थी और कटनाय थी मुश्किलों के उस दोर में भी आप सभी अध्यापक गरने जिस सूजबूज के साथ काम किया है और बच्चों को जिस तरीके से संबाला है मैं समझता हूं कि वह अपने आप में एक बहुत अध्वुत है और मैंने लगातार इस बात को काया है कि यदि बहुत सारे लोगों का इस कुरोना काल में बहुत योगदान है तो शिक्षा से जुड़े इन अध्यापक गण का सर्वस्रेश्ट योगदान है जिन्होंने द्याले हूं फंदरस सोलों लाख इस्कूल हूँ जहां एक करोड़ से भी चाहिए घाठाझथरा हूं उन तेतीष करोड़ चाहिए झाठाझटआ को और ऐसे समय में जबकि सब लोग घरों में अचानक कैद हो गए हूँ और ये महामारी चारोंगोर से चोड़तरफा हमले कर रही हूँ, ऐसे वक्त पे उन बच्चों को संभालना, उनकी मनेस्थिति को संभाले रखना, उनको ततकाल ओनलाइन पर लाना, उनको जोड़े रखना ये बहुत चुनूती भराई काम नहीं था, बलकि बहुत मुझिलों का था, और उस मुझिलात में भी आपने रास्ता निकला है, इसलिए में आपका बहुत अभी नंदन करा हूँ, आपका मैं हिद्य की गरायों से आपका मैं धाभार भी ठृकट कर रहा हूँ, क्योंको मैं जानता हूँ कि एक शिक्षक से मेरी शिक्षा मंदीता की यह यात्रा हुई इसलिए मैं एक सिक्षक की समर्थ को समझ सकता हूँ उसकी पेड़ा को भी समझ सकता हूँ मैं इस बात को चात्र घुमता रहता है यह बहुत कमचूर चात्र है तो ओबी घुमता रहता है उसको कैसे ऊपर उठा करके लाओं जो प्रतिवाशाली है उसको और कैसे प्रहखर बनाओं और जब ये चात्र प्रगति करते हैं तो हमको अध्यापागण को जितने खुशी होती है शायद अपने बच्चा भी प्रगति करता हूं को उतने खुशी नहीं होती है तो हमारे यहाँ आध्यापा को इसलिए कहा कि गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विश्णु हूँ, गुरूहु देवो महेश्वरा, गुरूहु शाक्षाक परम ब्रह्मा, दस्मै सिर्फ गुरुवी नमा हमेशा गुरु को तो हमने ईश्वर के समान माना है यह हमारी परमपरा रही है हमारी संस्क्रिप्ति रही है और उसी परमपर उसी संस्क्रिप्ति ने भारत को विश्व गुरु के रूप में तक स्थापित किया और उसी गुरु के उसी शिक्षा ने इस देश में तमाम ऐसे लोगों को खड़ा किया जिन्होंने पूरे वहिश्व में नया नया उधारन प्रस्तूत क्या चाहिए ग्यान हो बिग्यान हो अनुसंदान हो जियोन मुल्य हो आध्यात्म हो अंक हर छेत्र में शिखर को चूमा है हमारे डेश के लोगों ने और निशित उसके बिन दियो बताए तो किसी भी छात्र को इस बारे में कोई शंका नहीं होती कि यदि भगवान भी सामने खड़े हैं और गुरू भी सामने खड़े हैं तो पहले वो किसको नत्मस्ता को करके प्रणाम करें तो गुरू की ही चरणों में बंदन करता है और उसकी भावना सोते स्पूर्ट निकलती कि नहीं यह दि गुरू आप नहीं होती तो फिर भगवान तक जो आज मैं यहां पर हूं आज जो मैं समर्थशाली वहा हूं वो सब गुरू की किरपा है यह गुरू की किरपा हमेशा बनी रहे और गुरू उस गरव को संजू करके रख सके वो ताकत हम हमें समाहित रहे यह बहुत मेहतोपूर है और मैं इसलिए आपका बहुत अभिनादन कर रहा हूं मैंने कि जैसे समय समय पर जब हम नई शिक्षा नीति को बना रहे थे तब भी आके बीच आया फिर इस बीच तो समय समय पर हम लोग मिलते रहे जो जो कठनाई आती रही उनों कठनाईों का ХАम परमश करते रहupp चर्शा करते रहे और उन चर्शा करने के साथ हम हमेशा यह कुछ नया क्या हम समय समय निकालते रहें और उसी का परिणाम है कि आज इतना बड़ा दुनिया का सबसे बड़ा लोगतांतिक देश है उस लोगतांतिक देश के में सिक्षा का व्यवस्ता अस्त ब्यस्त नहीं वी और जैसे कि यह बहुत सारे देशों ने अपने को एक एक साल पीछे कर दिया और स्कूलों को टोटली बंद कर दिया परिक्षाओं को निरस्त कर दिया यह आपने ही ताकत थी कि जब आपसे परामर्श हुआ तो आपके बहुत अच्छे सुझाव आए और आपने एक योदा की जैसी भूमे का आपने निभाई और हमने परिक्षाओं भी करवाई चात्र का समय वर्ष बरबाद नहीं जाने दिया और आप चटान के तरह उसके पीछे खड़े रहें आध्यापक और आभी फावक ने उस बच्चे को पूरी तरीके से बहुत अच्छे तरीके से खड़ा किया है पीछे के समय में छात्रों के साथ भी मेरी बाच्छीत हुई थी और मेरे मन में ये विचार पर आया था कि मैं एक बार फिर आप से परिमर्ष करूँ कि ये जो परिख्षाएं ही कब होनी चाहिए और आपके मन में क्या चला है कि कैसे करके होना है क्योंकि मैं यह समझता हूँ कि जो यह नई सिख्षानिती जो आपके ही द्वारा तयार की गई है आपसे रेगुलर संपर्क और समबात करने के बाद जो जो निचोड़ाया उस नई सिख्षानिती का वो आज पूरी दुनिया में उसके खुश्चुरती और उसके खुश्च वो फाइल रही है मुझे यह कहते हुए हर्ष होता है कि पूरे देश ने उसको उत्सव के रूप में मनाया है और नई शिक्षा नीति आने के बाद लोगों में बहुत बहुत उमंग और उत्सा है लोगों को लगता है नहीं अब देश बहुत देजी से प्रगति करेगा प्रत्वियम सरव मानवा फिर वो सारी प्रत्विय के लोग हमारे गुरूओं के पास आ सके हमारे शिक्षकों के पास आ सके हो और यहां से वो अपने शिक्षा लेकर के पुरी दुनिया में जा सके तो वैसे भी हमने पुरी दुनिया को अपना हमेशा परिवार माना है सरव वेश्वा वंदुत्वा की हमारी भावना रही है और इस लिए इस भावना से इस लक्षे से हम हमेशा आगे बढ़ते रहे हैं इसलिए दुनिया का हमेशा ये भारत फोकस रहा है भारत पर दुनिया की निगाएं हमेशा टिकी रहती हैं और आमारे देश के यस्टोस्य जो जो आखो करेक्टर हैं इले हम अई और कम को चिजेंए जुड़वर्ण करेक्ट्र को ए colors दुनिया ने के लिए हमारे पास हो ऊप धिस्काम दुनिकों विखेर सकते हैं हम दुनिया को सामर्थ शाली बना सके हैं तब विविएन प्रकार के चीजों को करते रहे हैं अब तो नगत For जैसे कि मालुम है कि नई शिक्षण नीती में भी और मैं फिर उस बात को दूरा रहा हूं जब बैने यह कहा था कि इस देश में IIS बना तो सरल होगा लेकि अधियापक बना तक्षिन होगा क्योंकि अधियापक की वो जो गैरिमा little button क्योंकि फड्यक्षा से होकर की क्योंकि उसने निकालना है य२दाओं को निकालना है तो उसी प्रकरता का चाहिए अध्ययापक में उतारने के लिए उसने अपने को जोखना थो उसके हर प्रकार के सामर्थे चाहिए नए शिक्षा नेती कभी उनी आपक्षाओं को पूरा भी करती है लेकिन मेरा यह जरूर अनुरूद है कि नीतियां तो बहुत अच्छी बन जाती हैं लेकिन उसको जमीन पर किर्यानित करना यह बहुत चुनोती भारा काम भी होता और अवसरों का भी काम होता है तो यह नीति बनना और उसके क्रियानित इसके बीज के जो कड़ी है वो आप है और असली योदा वही है जो उसको क्रियानित के रूप में नीचे तक आपके लिडर्शिप में आई इस नई शिक्षा न नीची तक जाना है जिसके लिए पुरी दुनिया विल्कुल उच्शुकता से देख रही है और बहुत सारी नीची हमने लागों भी करती है शायद नीची बनते बनते बहुत सारी नीची तो पता ही नीचलता लोगों को वो नीची बन भी जाती है और पता ही नीचल पाता ले मैंने पीछे के समय में यह इच्छा प्रकट की थी आपके कोई सुझाओं यूडी हों तो उन सुझाओं को एक बार हम लोग थोड़ा सा परामर्श कर लें, चर्चा कर लेते हैं, तो बहुत सारी लोगों की मिल आई हैं और बहुत सारी लोगों के कई परकार के सुझाओं भी आई हैं और अभी मैं देख रहा हूं कि आप यदि सीधा बात्चित करना चाहेंगे तो आभी हम कुछ बिनों पर चर्चा भी कर लेंगे यदि इसमें ऐसा लगेगा कि नहीं अभी कुछ रोक करके इन चीजों पर और परामर्श करने की ज़रोता है तो हम लगा कर संबाद करत करने और फिर आपके सुझाओं आते रहेंगे हम आगे भी मिलते रहेंगे लेकिन अभी आभी आप मैं चाहूंगा क्या बताइए क्या है आपके मद में कहीं से भी शुरू कर दीजिए जी मेरे अर्विन जी उत्तर प्रदेश्ट सर मैं आपसे नवी कक्षा में स्कूलों को पेशेवर संस्थानों उद्यों को आदि से जोड़ा जाना चाहिए अर्विन भात अर्विन जी मैं अविननन कर रहा हूं आपका और आपने जो कहा है वो बिल्कुल सही है कि जो व्यावसाइक शिक्षा है वो क्योंकि नहीं तो हमारी शिक्षा कुछ ऐसे हो ग तो इसलिए जो व्यावसाइक शिक्षा की आपने बात की है आपने कहा कि दंवी कक्षा से इसको शुरू करना चाहिए मुझे यह कहते हुए खुशी है कि बर्तमान में लगभग आट अजा पांसो तिरासी सीब्यसी स्कूलों में कक्षा चैसे व्यावसाइक शिक्षा प्र के साथ यह इंट्रेंशिब के साथ जो आपने कहा ना कि उद्योगों के साथ और उसके साथ जोड़ना चाहिए यह व्यावसाइक शिक्षा बिल्कुल सभी सुजावे आपका और आपके सुजाओं को ही देखते वह आप जैसे सभी आधरने अध्यापक गण के बहुत ही वह कर लाई है आप जोगई रusch आप जान οποीं को प्रेक्टिकल के से कर सकता है तो उसके आधर पर क्या-किया हो सकता है इसको हमने बहुत बियापक विचार बिमर्ष भी मर्षत है और हमारे इच्षा यह यह कि कि दो लाक असी अजार से भी अधिक जो ये माध्यमेक स्कूल है इन सभी स्कूलों में कक्सा छे से ये वोकिष्णल सुरू हो जाए और उसे शिक्षा में तो हम चाहते ही चाहते हैं और ये वोकिष्णल जब इंटरंसिफ की बात आई तो जो उसके आसपास जित्य उससे .शुन うद्योग हें किरशी के मैं खित्षं है ये नहीं तो ने जो केवल उद्योग है नहीं है वोकिष्णल यह जो कई परकार की व्यावशाओit सिक्षा है जैसे लोग विद्या है भारत में व्योठी shaping ब्यावशाइब ज्यान अब इस प्राचिन भारत का जो ग्यान और आदोनिक भारत में इसका युगदान जो प्राचिन भारत का ज्यान है वो बहुत बिशद ग्यान है आप तो जानते ही हैं लेकिन उस ग्यान का बरतमान में उसका उपयोग क्या हो सकता है तो प्राचिन भारत का ग्यान और बरतमान में उसका युगधान ये दो लोगों जोड़ा हमने और इसलिए ये बरतमान में कैसे करके वो केशनल जो हमारी व्यावशाइक शिक्षा है कैसे समर्थ हो सकती है ताकि स्कूल से जब बच्चा जाए तो विल्कुल इस ताकत के साथ बच्चा जाए कि हां वो कहीं किसी पर भार ना बने और वो पूरी ताकत के साथ जहां भी जाए वो उपना अस्थान बना सके यह हमारी कोशिश है लेकिन आपने जो प्रश्ण किया बहुत अच्छा प्रश्ण किया और हम ऐसे ही करेंगे आपको ये भी मैं बताते हुए मुझे खोशी होती है कि यह साए दुनिया का हम पहला आप देश होंगे जिसमें हम सकूली सिक्षा से अर्टिफिशल इंटेलिजेंस ला रहे हैं दुनिया का पहला है पहला देश होंगा हमारी नई सिक्षानीति के हुब सूरती भी है हमारा बच्चा जब सकूली शिक्ता से इसको प्रवेश करेगा जो अभी इस बदा करके उस की तेरे हजारों हजारों लाखों लाखों अध्यापक गण की चिंटा है वह बिल्कुल जायज है रास्ता निकालें जी जी जालंदर से पंजाब से रादिका जी आप कहरें कि स्कूलों में युगता आधारित शिक्षा के कारेंवन के विशे में प्रियाप्त पर्शिक्षन दिया जाना चाहिए तो रादिका जी बहुत धन्यवाद आपका और आपने भी बहुत ऐसे में पहलू को छेड़ा है जिसकी बहुत ज़रू है तो और आपने कहा कि प्रशिक्षन दिया जाना चाहिए और बिलकुत सही है कि अध्यापक को किवल स्थान तिक ही नहीं बल्कि व्यावादिक प्रशिक्षन भी इसका होना चाहिए और आपको याद होगा कि पीचे की समय में हमने इस पूरूना काल में भी निश्ठा जो अध्यापक प्रश्रिक्षन का दुनिया का सबसे बड़ा कारेकर मेहनीज था उसको हमने शुरू किया और उसको शुरू करकिया बहुत डेजी से शुरू किया और उसी का परिणाम है कि आज हम ओनलाइन शुक्षा को इतना बड़ा तंत रात-रात में आप सोच नहीं सकता शायद यह भी सब्सक्राइब भी दुनिया का पहला वद्हारण होगा कि कि 10 25 करोर शाक्रों को आउनलाइन पर लिया तो हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो विश्यशश का कैसी दिर्माण हो सकता है अध्यापका और जो निष्टा है उस निष्टा में ओनलाइन चम्टा उनलाइन के माध तो ऑनलाइन में भी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि व्यावार एक दृष्टी से व्यावार दोनों यह दि मिलते नहीं है जूडते नहीं है तो बेकार हो जाती बाती है और इसलिए वह सिद्धान्त को वह से भी समय नहीं है है कि यहीं कोई सिद्धान्त जो जमीन पर न उतर सके वह सिद्धान्त भी कार हो जाता है उस समय भी बर्बात करता है मन को भी खराब करता है और देर्वान से भी आउट हो जाता है तो इसलिए जो सिद्धान्त है वह ब्यावार के साथ जूड़ना बहुत जरूरी है हमारी को क्षिश है कि उसी बात को बोलें उसी बात को करें जो अब्याभारी की जीओन में नीचे उतार सकने का समर्ति दिसमें हो सके और बच्चा को प्राप्त कर सके चाहते उसको ततकाल प्राप्त कर सके इसलिए जहां सुड़ायों ओनलाइन कशाये सुरु करने के लिए भी को आप्रेल से सितंबर 2020 के दोरान ऐसे प्रशिक्षित किया और के बीएस ने पंदराजार आठसो पजपन ऐसे अपने अध्यापकों को किया और जे अन्वी ने हुए नो हजार पिचासी सिक्षकों को पूरे भारत प्रशिक्षित किया और एंबियास दोरा शिक्षकों को ऑनलाइन मुल्यंकन का भी प्रशिक्षन दिया गया है तो मुझे लगता है कि जिस तरीके से संस्थानों के दौरा और ncrp के माध्यम से हमने यह प्रशिक्षन कि वह सईदान्तिक पहलों से परे बलकि सईदान्तिक पहलों के साथ जोड़ करके उस सदान्त को व्यवार के रूप में कैसे प्रवर्टित हो सकता है इसके लिए रादिकाजी हमने कोशिश की है और भी आपका कोई सुझाओ आप निष्ठा में भी आप थोड़ा सा कोई कि आप शिम बंगाल से कलकोता से मिर्दुला जी पुस्तक ज्यान को व्यावारिक जीवन के प्रसंगों से जूड़कर रूचक और प्रभाविव बनाया जा सकता है इसके लिए मंत्राले द्वारा क्या कदम उठाय जा रहा है दन्यवाद मिर्दुला जी आप शिम बंगाल कल्काता से बोल लही है और आपने कहां कि जो पुस्तक का ग्यान है आपकर जीवन के प्रसंगों से जोड़ करके कैसे रोचक बनाया जा सकता इंवार मिल्कुल सही है क्योंकि यह पुस्तक करतंग्यों जो ज्ञान जो हम दे रहे हैं यहीं उसको रोचक नहीं बना पाई हम तो चातर के अंदर तक हम प्रवेश ने कर सकते हैं और मैं समझ सकता हूं कि चातर के अंदर प्रवेश करने के लिए उसी की भासा में उनी प्रस्तितियों में क्या समझ सकता है उसके अंदर प्रवेश करन साही होगा तो वह विविन परसंगों को जोड़ करकी उसकी जल्दी समझ में आता है और जो ब्रतमान की जो शिक्षा है उस पर जूर देती है अभी तक हमादीर जाता था लेकिन व्यावारी जाता था उसके लिए जब मैंदान में जाता था तो बहुत जादा काम नहीं आपाता था जो पुस्ता का ग्यान है क्योंकि व्यावारीक द्रिश्टी से जिरू रहता था शुने रहता था मुझे इस बात की खुशी है कि NCRT के माध्यम से जो हम जो नहीं शिक्षा नहीं आई है इसका जो अब पार्ठेक्रम हम तयार कर रहे हैं कि आए जो पार्ठेक्रम तयार कर रहे हैं जो पुस्तक के आएंगे वह इसका हिस्सा होंगी कि वह व्यावारीक द्रिश्टी से तमाम प्रसंगों को जोड़ करके वह किस तरीके से एकी चीज़ को कई अंगल से कैसे करके विभिन गटना क्रमों से कहानियों से गटनाओं से कै उसके अंदर प्रवष्ब किया जा सकता है उसे बिशा को लिखव करें इसससे पर ध्यान के इन्दित किया जा रहा है कि वह सामर्थे निकाल सके तो इसलिए के इसकुल शिख्सा के लिए प्रक्रिया भी हम लोगों ने सुरू किया है और एक कमीटी का भी हम लोगों ने गठन किया है जो एक संबर वी एक रिपोर्ट हमारे पास आएगी लेकिन जो हम चौक सिख्शा ऑफिर जिसमें रचनात्मक सोच हो जीवन कौसल हो भारती लोकाचार हो कला और एकिकरित से युक्त हो तो वीविन विदाहों से युक्त ये पाठटकरम होगा और मुझे आशा है कि जब ये नई शिक्षा नीती का नया पार्ठक्रम आएगा तो आपको खुशी होगी और अभी और कुछ किस तरीके से होना चीज़ी ऐसे भी आपके मन में कुछ चीज़ें होगी तो वो भी ज़रूर आप मुझे देंगे मेरे मंतरा लिको देंगे अपन मध्यप्रदेश से अशोग जी मैं केंद्री विद्याले का शेक्षक हूं सर मेरा मानना है कि विशय विज्ञान के अतरित चात्रों को नैतिक मूलियों और नैतिकता के बारे में भी जागरू किया जाना चाहिए क्या मंत्राले इस दिसा में कदम उठाने की योज़ना बना अशोग जी आपने आपने बहुत अच्छी बातें उठाई और मैं यहां से बात करूंगा जो में पीछे के समय यूनेस्कों में गया था तो यूनेस्कों के डीजे ने कहा कि डॉक्टर निशंक यह जो चात्रों में अनुशाशन हीनता हो रही है वह मनुश्यता फैल रही ह हिंसक प्रबृति हो रही है तमाम तमाम बातें उन्होंने कहा कि आपको नहीं लगता कि क्या ऐसा है क्यों ऐसा हो रहा है तो मैंने उनको कहा कि एक ही निचोड है और बातें तो बहुत लंबी हो सकती है लेकिन एक ही निचोड है कि हमने मनुश्य को मशीन बना दिया हमने मन चात्र को अगके बिगरे धारी बना रहे हैं और उसको जिवन मुल्यों से भी धूर लगी है जीवन मुल्य जाएज आधात पर खड़ा होता है वह जीवन मूले बहुत जरूरी है तो उनको ये बात बहुत अच्छी लगी उन्होंने कहा कि जरूर मैं चाहूंगा कि इस पर कुछ आप लिखते हैं और आप जरूरी इस पर कुछ लिखेंगे मुझे इस बात की खुशी है कि मैंने अभी जिवन मूलियों पर भी कुछ लिखा लेकिन ये बात अशुब जी जो आपने कहीं बिल्कुल सही है और ये हम सब की जिम्मेदारी है कि आखर आचार वीचार संस्कार नहों तो बेगार है ये जो मनुसिया है यदि वो तो मशीन भी चलती है रिमोर्ट से तो ये रिमोर्ट नहीं है ये मनुसिया की संबेदना जिन्दी नहीं है ये जिवन के मूल्य नहीं है तो आदमी तो कटी वी पतंग की तरह है क्योंकि उसके अंदर संस्कार नहीं है वो प्राण नहीं है तो जिस तरीके से कटी वी पतंग आजबान में तो उड़ रही है बहुत उचाई पर लेकिन उसको ये पता नहीं है कि किस घरत में गिरेगी क्योंकि वो जमीन से कट गई जिए चोड़ कर जोड़ कर कि आस्मान में उड़ने की चाहा हमारी कभी नहीं रहेगी इसले यह जो शिक्षान नहीं थी है एक भारत के तरा ही इसले हम पूरी धुनिया में विश्योगुरू रहे हैं मैंने अभी कुछ देर पहले का कि यह तक देश प्रसूत से सका साधक रिचल मना स्वम्च रित्रम शिक्षे रन पर्थे ब्याम सर्व मना असुक जी आप तो जानते हैं कि हमारे देश वे ज्ञान और विज्ञान पूरी दुनिया के लिए दुनिया को सिखाने के लिए दुन हमें सामने और इसलिए जो आपने कहा है कि यह नैतिक मूल्यों पर करना चाहिए निशित रोप में पूरी नई शुक्षान नितिई साधर पर लाएं हम बच्चे को बता पाएं हम लोगों को बता पाएं देश के प्रधान मंत्री जी कई बार कहा कि देश में एक अच्छा नागरीक्तों होना चाहिए लेकिन हिंदूस्तान में वह चात्र नागरीक वनेके साथ-साथ उसको विश्यो मानवि पहुर बहुता है और हम वो देश हैं जो माता घूमें पुत्रों पुर्थिव्या कहता है येता हैं ये पुरी पूरिब्थिव्य मीरी माह हैं हम इसके पुत्रों है तो धर्ति पत् já पलदों को किस तरीके आधर देते हैं सम्मान देते हैं हमने हमेज़ा जिवन मना हमने तो व्रक्षों के साथ कैसे संबाद किया है आज लोगों की समझ में आ रहे हैं जब मौसम परिवर्तन की चुनोंतियां सामने आ रही है तब लोगों को समझ में आता है कि भारत का विशार क्या है और इसलिए निश्चित रूप में वो जो हमारी नैतिक जो सर्वे भवन सुखिना सर्वे संतु नेरा मया सर्वे भद्रानी पश्यंतु मां कशित दुख भाग भवे धरती पर जब तक एक इंसान एक प्राणे भी दुख्य होगा तब तक मैं सुख का हैसास नहीं कर सकता यह है जिवर मोलिया यह जिस दिन उसके मन के अंदर आएगा वही आदमी दूसरी की मदद कर सकेगा जो समर्थवान होगा वो पहले अपने को समर्थ बनाएगा और उसके बाद उन संबेदनाओं को जिंदा रखेगा और दूसरे को कस्टमें नहीं आने देगा और इसलिए तो आपने देखा हम लोग जब भी कभी साथ बोजन करते तो पहले हमारे प्राचीन भारत में क्या होता था हम साथ चलें साथ परशार्त करें साथ सोच यह हर चीज को साथ मिल करके करें यह था हमारा परशार्ट तो बैवनेश्जिता कहां से आएगी घृतने नहीं वह प्योग करो जितने आपको जरौत है जिस दिन ये भावना आ जाएगी इन नहीतिक मुल्यों पर दुनिया का मनुस्य ख़ड़ा हो जाएगा उस दिन दुनिया के आतिस्यादिक समस्यान तो ऐसे समाधित हो जाएगी और इसलिए भग सबुरी है मैं धन्यवाद देना चाहतू हूँ आशुक जी आपको कि आपने इस बहुत महत्तोपूर्ण विशे को उठाया है जो जीवन मुल्य है और जीवन मुल्य रहेंगे तो परवार भी रहेगा तो समाज भी रहेगा समाज रहेगा तो देश रहेगा और दुनिया रहेगी और इस किस डंग से रख सकते हैं क्योंकि अभी जब पठी क्रम तैयार होंगे और इन चीजों को समाइद किया जाएगा तब आप लोगों की मदद की अभी जोरौत है तो मैं आपका धन्यवाद देता हूं अशोग जी और आप जैसे सभी अध्यापकरण जो इस विचार के हैं और ज इसको आम निशित रूप में पूरा करेंगे धन्यवाद अशोग जी मद्यपरदेसे जी गुजरात से बिराड जी वैस्विक मामारी कोरोना के वायावाब वाताबर्ण में मांसिक सारेक स्वास्ते के लिए यूग खेल और ध्यान के मैत्तों के बारे में चात्रों को जाग धन्यवाद विराड जी विराड जी आपने जो यह बात सही है कि अचाना किसी को पता नहीं रहोगा ना दुनिया को पता था ना देश को पता था ना अबाव को पता था ना चात्रों को पता था ना आपको पता था कि अचाना कहीं सा संकट आ जाएगा दुनिया में कि दो गंटार नहीं रह सकता तो दो दिन तो बहुत दूर की बात है और दो दिन तो किसी तरीके से आप रोक लेंगे उसको लेकिन दो सपता उसके लिए दुरू है और जा मैनों की बात हो जाए अफसूच नहीं सकते कितने अफसाद में बच्चा चला जाता लेकिन मुझे इस बात की खुशी है कि आप सब लोगों ने मिलकर के बहुत अच्छा किया है उसको बचाया है अब साथ में जाने से बचाया है अभी भाग में कैसी प्रस्तित में आ जाता और आप आप भी अधी क्योंकि आप सुबेश से साम तक 24 गंटा चिंतन और मंधन करते हैं यह आपको भ बहुत खुशूरती से आप लोगों ने मेरे ध्यापगर ने जस तरीके से किया हमको भी संबाद करके कहा कि आप ये भी करिए ये भी करिये ये भी करिये और आप से संबाद के बाद हम ने ने चीजों को लाते गए कभी फिट इंडिया मूवमेंट करते रहे कभी योग के ले करते रहे करते रहे के भीन भीन तारीके से हम घात्र को सक्रीय करते रहे हैं और बिल्कुल सही कहा अपने is ki कुछ कहा ने उको उसने बहुत अच्छा किया उदर हुच छिक्षा में हमारे IIT US ने ऐसे ऐसे अनसंदान की है की वह देश में पहले जो चीजे नहीं थी वो चीज भी एसी कोरोना काल में इन चुनोति भरे चणों में अवसरों में तब्दिल किया हमने इन चुनोतियों को और चात्र को भी आपने देखा जब पीछी की समय में हम बात कर रहे थी तो आके ही सुजाओं से फिर बिमर्श्वार उसके बाद मनोद मनोदरपण एक इस तरीके का निकल जिसने चात्रों की बचाया ध्यापको की मनचीति को बचाया to see 500 से अधिक चिकत्सणद्ल ने अपना पूरा 2400 गंते अपना समया ऑघगां थाओ चिकित सक 24 घंटे आप आउनलाइन पर कभी भी परामर्श करते हैं और जो मनुदरपण की जो विफ साइड है उसमें कई चीजें कई सुजाओ दिये हैं जिसको आप देख करके बातचीत कर सकते हैं अभिवाग देख रहा है और मेरे पास जो सुचनाएं आती हैं मुझे इस बचाए हैं लाकों लाकों करोणों करोणों अभिभावकों की बने स्थिति को भी बचाने में अपनी सफलता और जित्की है तो जो आपका सुजाओ है कि इनकी जागरुकता है योग है खेल है योग के बारे में प्रधान मंती जी आपने आपको तो मालूम है कि पहले योग को बचाने के लिए दोग ईश्वर की सबसे सुंदर्तम कृति मनुस्य को सुस्त रखने के लिए ये विचार आया कि क्या ये योग उसके लिए उपयोगी हो सकता है तो जब उन्होंने ऐसा सुझाओ जया तो पूरी दुनिया खड़ी हो गई और आज 1199 देश पूरी दुनिय में दुनिया में योग की पीछा करके खाड़े हो गए हम इस छात्र को फी सहां चैटा को लगअतार योग करने लेए लगातार कह रहे हैं वि मेनरत के योग्हां जोस़के लिए न तो मैदान के ज़रौत हो गई कई बार वह अपने अस्थान पर वी तमाम परिकार के अपन कि भी रक्षा करने के लिडर से वखने हाथ में लिए बहुत चिंता कर दिये तो मुझे खुशी है कि आज मानसिक तंदुरस्ति के लिए मनोवयनिक चुकित सकों के माध्यम से हम लोग मनुदरपन जैसी चीजें अच्छी तरीके से कर रहे हैं और इसका लाब मानसिक स्वास् में खेल, योग और ध्यान के दिशा में लगातार चर्चा भी करते रहे हैं और जागरुपता भी करते हैं मैं आपसे भी निवेधन करूँगा क्योंकि आप आपके बातों को वह चात्र अधिक अच्छे तरीके से जानता है मानता है तो आप सब अध्यापगार से मेरा कर रहे हैं उसको किस तरीके से करना चाहिए उसको भी इदियाब बता सकेंगे तो अच्छा है कुछ चीज़ें हमने बेजी है इस जरुवत पड़ेगी तो इनको भी हम उसको बाढ़ सकते हैं उस तक बेज सकते हैं धन्यवाद बिराड जी धन्यवाद जारखन से रेनुजी ऑनलाइन कप्साओं में भाग लेने के लिए गजेट और प्रयाप्त नेट्वर्क की कमी की करण कई छात्रा भी डिजिटल विवाजन को दूर नहीं कर पा रहे हैं हमें इन छात्रां को कैसे शिक्षित करना चाहिए रेनुजी बिलकुल सही है आपका इश्ट की चिंता और गजी जो आपकी चिंता है वही हमारे भी चिंता है अर नेया प्रमतर ये और यह का करता हूं तो मुझे खुशी होती है अध्यापक अपनी मोटर साकल में करके गाउं के उस पे जाकर लॉड़ी स्पीकर से जहें सिक्षा दे रहे हैं कहीं छत में खाड़े होकर कि इन कोबिट की ताकी इकठा भी ना हूं भील्ड और दूर दूर जाकर के कैसे कैसे अध्यापक है और इसलिए मैं अभी नंदन करना चाहता हूं आपका आपकी चिंता बिल्कुल जायज है कि वो अभी अंतिम छोर का जो बच्चा है इसके पास स्मार्ट टेलेफोन नहीं इंटरनेट की सुद्धा नहीं है उसको किस तरीके से हम लोग जोड सकें तेजी से हम लोगों ने कोशिश की है आपको मालूम है कि हमारे देज के पृधान मंतिर जी ने वन नेशन वन डिजिटल प्लेटपरम की बात की और हम मोगों ने प्यम या विद्ध एक है जो भीस लाग करोड का जो प्रदारह मंतिर जी ने पृदेश को ऑ serious crisis हो में दिया था बिन-विन विवाग Windows को उसमें इन छात्रों के लिए विद्या का अभियान भी किया कि किस तरीके से वो अंतिम छोड़ता काम उसको ले पहुंच सकते हैं इसलिए हम लोगों ने कोशिश की कि कि एक क्लास को एक चैनल देंगे स्वयम प्रभा दिक्षा और पाट सालाई पाट साला के माधियम से हम लोग कर रहे हैं लेकिन जहां पर नेट नहीं है और वहां पर जो टीवी है दूरदर्शन है उसकी माधियम से कैसे करके उस बच्चे तो रेडियो के माधियम से और ठेले प्रभाद के 32 चैनल है हमारे जो टाटा स्काइपर है और विविन दो-तीन अलग-अलग प्रकार के चैनलों पर आता है मुझे लगता है कि हम लोग काफी कुछ इस बीच कबर किया है और बहुत तेजिस से हम लोग उसमें जुटे हुएं लेकिन आपकी जो चिंता है बिल्कुल जायज है हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो टेले बजन के माधियम से और सामधा रेडियो के माधियम से उस बच्ची तक कैसे करके पहुँचा जा सकता है यह पूरी कोशिश है हमारी और इसलिए हम लोग वन क्लास वन चैनल को बहुत तेजी से कर रहे हैं बत्ती चैनल हैं और अभी काम उसपर शुरू हो गया मुझे इस बात की भी खुशी है कि 800 रेडियो कारेक्टरमों को अभी हम लोग ने लगवाग तो और इंडिया रेडि बेडियों को भी जादे से जादा हम लोग को विक्शित करवा रहे हैं और जो गाउं सभाये हैं वह भी जागुरुग हैं वह भी पूरी ताकत के साथ कर रहे हैं मिल करके बहुत अच्छी तरीके से ये जो सिख्षा का क्रम है वो हम लोगों ने टूटे नहीं दिया है इन प्रस्तितियों में तो रेनु जी आपके चिंता बिल्कु जायज़ है मैं समझ सकता हूं आप जारकंड की दूरस्त चेत्रों में वोगे जहां प्रदेश बहुत सारे प्रधेश झीनके दूरस्त चेत्रों में अभी तक वो अशुपदा नहीं है अलाएंकि हमारे देश के प्रदान मंतिजी ने बहुत तीजी से ये सुद्धा देने का जो मिशन है जो टाइव है लेकिन थोड़ सा क्यों कि भक्त लगता है इनमें और मुझे भरोसा है कि हम जल्दी इस समस्या का भी निदान निकालेंगे लेकिन जब तक निदान ने निकलता तक रेडियो और टीवी के माद्यम से और भिन भिन माद्यमों से हम लोग उस बच्चे तक पहुंच रहें जी में राजस्थान जी आ पर बिद्धाब को कैसे दूर प्रस्थां की तो ऑन लाइन आपकको वही प्रश्ण है जो यह online है आपने देखा होगा कि NCR लगातार आपको online पठक्रमों को दे रही है और निश्ठा के माध्यम से जहां सिक्षकों के उसमें जा रहा है वाँ दिक्सा प्लेट्पॉम पर मुझे इस बात की खुशी है कि दिक्सा प्लेट्पॉम पर विवन राज काम कर रही है ताकि इनके हालों का भौस्या इस सुदर सके अच्छा हो सके और ये जो तो कोरणा का काल है वो हमको रोके ना हमारी प्रगती से आमको रोके ना तो उसके भवुषयों को संबारने के लिए सभी राजे भी काम कर रहे हैं और हम लगाता संभाद में हैं हम कोशिश करेंगे रानी जी की जो कक्साओं का संचाल में कोई बादा आ रही है उसको कैसे जल्दी से जल्दी दूर किया जा सकता है और जो पार्थेक्रम का आपको याद होगा कि हमने विद्यादान वन और विद्यादान टू हमने देश के सम लोगों से कहा कि जो पार्थे ले जाना चाहता है तो उन राजों ने आपनी राजे के भाशाओं में बहुत सारे पर्ठेक्रम तयार किये हैं और बहुत अच्छे से किये हैं मुझे परोंसा है कि जो आपके चिंता है राणी जी वह चिंता बहुत जल्दी धूर होगी और हम पढ़ाने के अभी प्रग्याता जो हमने जादी किया वो दिशान नुर्देश इसमें साइबर सुरक्षा से लेकर के गुपनियता को बरकरार रखने तक के लिए भी है तो प्रग्याता में आप देखेंगे तो व्यापक दिशान नुर्देश दिये हैं कि किस तरीके से ओनला जो सिख्षा को सुनिशीत कर सकते हैं और जो दिख्षा है एक राष्ट एक डिजिटल सिख्षा युर्जणा पैंतिस राजियों ने यह लगतार बढ़ गया है पहुंस गया है और तेजी से बढ़ रहा है और यह सभी भारतिय भास्टाओं में जो हमारी दिख्षा है वो लगवक्त सभी भारतिय भाष्वाशों में उपलब्द करा रहा है तो दने बाद रानी जी दने बाद हम कोशिश करेंगे को और तेजी से इसा अब्यान पागे बढ़ें जी हर्याना से विजेंद्र जी सर क्या उच्छ शिक्षा संस्थानों में परवेश के लिए परवेश परिक्षाओं के सेडूल और सिलेवस में कोई बदला होगा क्या उच्छ शिक्षा संस्थानों में परवेश के लिए तो विजेंद्र जी जो आप कह रहे हैं कि आपका जेए मेन और जेए एडवांस साहित बहुत सारी जो इसकी परत्योंगी परिक्षा हैं वो उच्छतर शिक्षा में वो कैसे करके उसमें क्या कोई बदलाव आएगा बदलाव हम लाई हैं आपने देखा होगा कि जो आपने कहा कि इसके स्लेवस में तो बहुत आपको मालूम है कि ये प्रश्ण पत्र जो क्योंकि कुछ ने तीस परतिशत अमना कम किया तो किसी बूर्ड ने नहीं किया तो लोगों के मन में ये तमाम प्रकार के प्रश्ण आने सौबग के थे कि ये दिजे ये मेन में जो प्रश्ण पत्र आएंगे तो जो पूरा पढ़ेगा तो उसको तो पूरे प्रश्ण करने को मिलेगा जो तीस प्रश्ण काम होगा तो उसको क्या होगा तो इसमें रास्ता निकाला गया कि कुल नभी प्रश्ण होंगे और उसमें से आपको पिचितर का ही जबाब देना होगा तो वो पिचितर में वो पूरा जो पर्ठेक्रम वाला वो भी क लगता है जरूर इतना होगा कि जिसको यह 30 परस्थ जिसको कम हुआ है उसको ज़्यादा मेनत करनी पड़ेगी क्योंकि विकल्प खमी रहेंगे उसके पास और जो पूरे पाठ्थे क्रम होगा थोड़ सा उसके पास बिकल्प जादा हो सकते हैं लेकिन वह पूरा कबर होगा वह पूरा कबर होगा एदी 30% वाला भी है बहुत अच्छे से कबर होगा और पीछे के समय हमने देखा कि लोगों ने बहुत अच्छा कबर किया और फिर आपको तो मालुम है कि अभी जही पहले मेन परिक्षा जही की वर्ष में दो बार ही होती थी और आप हमने दो से चार बार कर दिया यह बदलाव बड़ा बदलाव है चार बार आपको अफसर मिलेगा फरवरी मार्च अपरेल और माई में तो चार बार जब आपको अफसर मिलेगा उस परिक्षा को देने का तो मुझे लगता है कि निशित रुपे आपकी स्विधा के अनुसात जब जब भी आ आप बैठ सकते हैं और जो उसका सरुस्रेश्ट प्रदर्शन होगा उसका माना की उसमें रखा जाए इसलिए जो परविश परिक्षाओं में भी चात्रों के लिए इससे बड़ा अच्छा मैदान क्या हो सकता है मेरी शुप कामनाव चात्रों को कि उनको बहुत अच्छा सब्सक्राइब करें चात्रों की तारिकों को लेकर गंभीर है किरन जी बात सही है और लेकिन क्या आपको लगता है कि बोड की परिक्षाओं को स्थगन करना चाहिए कैंसल करना चाहिए लेकिन आप नहीं चाहते हैं शायद की कैंसल हो आपने यह कहा कि तीन मैने की देरी हो सकती है क्या तो जो आपने कहा कि क्या तीन मैने की देरी हो सकत और प्रक्टिकल परिक्षा की जो बहतर त्यारी करने की बाद की है आपने तो मैं यह समझता हूं कि पहली बात तो यह कि यह जो हमारे कमने मोदी जी की जो सरकार है फिलकुल चत्तान की तरह है उसको tam समय पर आपके माद्यम से आपसे भी लगतार परमश कर रहेई हम लोग और वो कटनाई भी होती हैं कि समय कुछ लोगों को यह परिक्षाइब कुछ लोगों का मैं होने चाहिए लेकिन अधिकांस अधिकांस पास नहीं के बात की थी कि नई हम चात्रे के साथ आइतने कर सकते हैं यह कोबिट धारी कोबिट डिक्री धारी का ठप पाणने लगा सकते हैं उसके जीवन पर एक तो एक साल दो साल में चला जाएगा लेकिن जीवन परियंत वो बॉड लगा दिखाएगा कि नहीं यह यह नहीं कर सकते थे हम और इसलिए मुझे इस बात की खुशी है तिक उस लोग बले ही सुप्रिम कोड तक भी गए लेकिन माने सुप्रिम पोड ने का नहीं चात्रों के साथ उनके ववसी के साथ खिलवाण नहीं किया जा सकता है प्रस्तिया हैं उसमें रास्ता निकालेंगे और आपको खुशी होगी कि हम लोगों ने जेई की परिक्षा करवाई नीट की परिक्षा करवाई पूरी दुनिया में किरन आपको मालूम होगा कि पूरी दुनिया में नीट कोरोना काल की सबसे बड़ी परिक्षा थी और बहुत अच्छी तरीके से निकले सारे चात्रों खुश थे और आपको खुशी होगी कि जब बिहार में चुना हुए तो बिहार के चुनाव आयुक्त ने कहा कि इसी मानक पर जिस तरीके से जही और नीट की पर जब पत्रकारों ने मीडिया ने उनसे पूछा तो उन्होंने इस बात को उधारन दिया कि जिस तरीके से जही औ को कि आधार पर हम चुनाव कराएंगे और विहार का इसतना बड़ा चुनाव उन्हीं मानकों के आधार पर बहुत सफलता हुए तो मैं यह समझता हूं कि यह जरूर था कि हमने वो समय पीछे कि और प्रस्तित्य वस्त कि और अभी भी जो बोड की जो परिक्षाएं हैं वो सवांबोvant है 15 श्राप उर मार्च मधिय तक आपकी परिख्षा होथी थी. तो जो गूर्ड की परिक्षा है, मुझे लगता है कि जो प्रस्थित्यां बर्तमान में चल रही हैं, तो जनवरी फरवरी में तो अभी हम जो सोच रहे हैं जनवरी फरवरी में तो ये परिक्षा भी सुम्भव नहीं हो पाईगी, ये तो हम लोगों ने अभी निर्णे लिया है, लेकिन फरवरी के बार कम हम परिक्षाओं को कराएंगे, इस पर थोड़ा सा और विचार भी से जो जनवरी हमें परिक्षाइं होती थी जनवरी फरवरी तक फिलाल यह विचार किया है कि इसको हम लोग अभी इस्तगित रखें और आगे कब हम करेंगे इस पर एक फिर विचार करके आपको हम अवगत कराएंगे जन्यवाद किरन जी रमी जी राजगर्ण बद्यप्रदेश जी जी हमारे नम राजशी जी आप क्या पूछना चाहते हैं मैं के भी राजगर्ण का सिख्षक हूं और वर्तमान में प्रकास में मैं पूछना चाहता था कि ऑनलाइन परिक्षा क्यों नहीं ले सकते जबकि आम वैसे विद्यार्थियों को ओनलाइन कख्षाएं करवा रहे हैं जिनके पास ना तो उचित उपकरण है और नहीं इंटरनेट की पहुंच है यह नहीं तो क्या प्रैक्टिकल और थ्योरी के आंकों को मिलाकर उतिर्ण करने की शर्त एक संसनिया समधन हो सकता है जामे जी ओनलाइन सिक्षण करवा रहे हैं तो फिर ओनलाइन परिक्षा कैसे नहीं करास पाएंगे लेकिन आप बताएं ना जब अभी मेरे एक उधान दिया कि अभी इस्तित यह है कि जो दूर अंतिम चूर में कुछ प्रतिशक ऐसा रह गया अभी हमारा जो इन सब चीज़ से अच अपने उसमें तो वो तो हो सकता है लेकिन वो परिक्षा कैसे करके दे सकता है कटना ही है अब यह कटना ही है और लेकिन हम जल्दी सकतना ही पर विजय प्राप्त करेंगे ऐसा मेरा भरोसा है हर बच्चे के पास एक कंप्यूटर लैप्टॉप होना चाहिए और वहां फिर लेकिन इसमें भी हम कैसे रास्ता निकालेंगे थोड़ा सा समय ज़रूर लगेगा लेकिन मैं आपको अस्सों कर रहा हूं कि इसमें हम जल्दी से जल्दी जल्दी से जल्दी समाधा निकालेंगे से बीएस सी के जो 24,000 से भी आजी जो इसकूल है इसमें बहुत सारे इसकूल ग्रामेड शेत्र में हैं और यह बात सही है कि जब हम लोगों ने यह निकाला था कि पूरे देश के अंदर कहां कहां किन किन शेत्रों में अभी पहुंच नहीं हो पाई कुछ हर छेत्र में कुछ न कुछ थोड़ा भात ऐसा निकला है कि जहां तक अभी बहुत तेजी से पहुंच करने की सुरूरत है तो मुझे लगता है कि अभी ऑनलाइन परिक्षा तो संभव नहीं है आपको तो मालूम है और जो आंतरिक परिक्षा के लिए हम लोगों ने एक समिती गठित करेंगे और इसमें विचार विमर्ष के बाद हम लोग देखेंगे कि आगे क्या हो सकता है उसके संभावनों को हम तलासेंगे और उसके अंतिव रूप देंगे जी ता मिलना दूसे ता मिलना दूसे जन्नली जी क्या बोर्ड परिक्षा है आवजीत करने से पहले उप्चारात्मक कक्षाओं में कम से कम एक मेने समलित होना संभव है क्या हम उचित अभ्यास प्रदान करने के लिए पैन पेपर ऑफ-लाइन गोर्ड में स्कूल इस तर प प्री बोर्ड आयोजीत कर सकते हैं मुझे लगता है कि प्री बोर्ड एक्जाम की जहां तक आपने चर्चा की है और पहले तो मैं कहना चाहूंगा कि तमिल नाडू ने काफी अच्छा के छेतर में आप लोगों ने काम किया है और आप जब हमने जन्वरी की जगह जन्वरी फरवरी अभी हम लोग नहीं करने हैं तो ये उसको इतना उसर ही तो मिल रहे हैं तो वो एक मैने जो आप चर्चा कर रही हैं कि एक मैना अच्छा होता कि एक मैना यूं करके मिल जाता तो मुझे लगता है कि एक मैने नहीं उसको दो मैने मिल रहे हैं उस दृष्टी से तो मुझे लगता है कि जो आपकी चिंता है उसका समाधान इसमें हो जाएगा कि जो एक मेने का जो आप कहते हैं प्रीबोर्ड वाला तो इसमें निश्यत रूप में आपका समाधान हो जाएगा और चात्र अच्छे से तहरी करने का किरला से अभिनाज जी कहते हैं सर्चात्र लगातार और अधिक सिलेवस कम करने के लिए कह रहे हैं क्या सिलेवस में और कमी आएगी यह दिन नहीं तो क्या हम प्रश्ण पत्र में अतारांकित विकल्पां को बढ़ा सकते हैं मुझे लगता है कि 30 परतिशत तो से बैस दी ने अपना उसको सिलेवस कम किया है और अभी मैं देख रहा था कि महराष्ण सरकार ने भी 25 परतिशत तब कम क्या और ऊतर प्रदेश सरकार ने भी लगा को 30 परतिशत तक कि उसमें संशोधन करके कटोती की है तो और वेंसे भी जब आप अविनाज जी आप कह रहे हैं तो आपको तो मालूम है कि जब भी बूर्ट की एक्जाम होते हैं तो 33 प्रतिशत का जो है अंतरिक विकल्प उसमें रहता है तो उसका प्राविधान है आपने देखा हूंग आपको इस हर चीजें देखने को मिल जाएंगी तो जो आपकी चिंता है मुझे लगता है कि अल्रेडी यह हूई चुका है आंतरिक विकल्प उसको 33 प्रतिशत का प्राविधान है और सीब्यसी ने 30 प्रतिशत अपना अल्रडी जो है जो पार्टिक्रम है वो इन प्रस्तित उसको कम क्या और प्रस्तिती जन्या और राजय भी अपनी तरीके से उसको कम कर रहे हैं तो मुझे भरुसा है कि इन प्रस्तित्यों के चलते और राजय भी अपना अपना निर्ड़े लेंगे जी जी सार्थक जी आपका कहिना है कि नई शिक्षा नीति की सफलता के पीछे क्या रह से आपने तो ऐसा प्रस्त पूछा है कि नई शिक्षा नीति के आपको तो कुछ मालूम है कितनी बार आपके पास आए हैं पीछे के समय से लगातार हमारा संबाद वाए यह दुनिया का यह दुनिया का सुछ से बड़ा भी मर्श था और साइद दुनिया में किसी नीति को तयार करने में शायद ही इतना बड़ा विमर्श वाओगा कित बड़ा विमर्श एक अजार विश्व विद्यालियों के कुल्पतियों से परामर्श 45,000 डिगरी कॉलेज की प्रिंस्पल से परामर्श 15-16 लाग इस्कूलों के अध्यापक प्राध्यापकों से परामर्श एक करोड़ दस लाग अध्यापकों से बाचित परामर्श उनके विशार और 33 करोड़ चात्र चात्राओं के से भी चर्चा करना उनके मातविरा से भी चर्चा करना ग्राम प्रधान से लेकर 200 ग्राम सबाओं से परामर्श करना ग्राम प्रधान से लेकर के प्रधान मंत्री जी तक और गाउं से लेकर संसर तक सिक्षप से लेकर के सिक्षवित तक वैज्ञानिक से लेकर विश्यशग्य तक और सामाजिक संस्थाओं से लेकर के समितियों तक कौन सा छेत्र छोड़ा आपने सब छेत्र और उसके बाद भी पब्लिक डोमेन में डाला उसका मसोधा ज़स पर दो लाग से भी अधिक सुझाव आई और हर सुझाव का वैसलेशन किया तीन-तीन जगे हमने सच्वाले बनाई और एक-एक सुझाव का जो वैसलेशन किया उसके बाद ये इतनी खुपसूरत नहीं सिक्षान नीती आई है जो आज पूरी देश के लोगों को लगता है कोन विरूद करेगा करे लोग मेरे को को पू Kinस विरूद क्यों ने वा तो मैं उनसे पूछा थिए नहीं पूरा यादा कुछ लोगों नहीं को आथी है तो नहीं हो पूरदान मंत्य जी ने का सब तक पहुंच वने चाहिए तो देस का पूरे व्यक्त नहीं चूता जिसने नहीं होगा तो उसके पार्ट पर होगा लेकिन क्या लोगों ने पूरा यतना बड़ा बिमर्श का भी नहीं हुआ लोग सबार राजिस सबा के सांसदों के साथ सुबह दस बज़े से ले करके सामकी छे बज़े तो लगातार बिमर्श करना उनके वचार लेना सब देश के स्वक्षा मंत्रियों से एक बाने कई बार की मीटिंग करना देश के सुख्षा निदेशवकों से लेख़ रहा शिक्र शंचा सच随क करना ईपना तो यतना बड़ा बिमर्श के यह नई शिक्षा नहीं थी आई और मुझे खुशी है कि जहां पूरे देश के अंदर बहुत उत्साव का बातरबर्ण है वहीं मेरे देश ने नहीं दुनिया ने भी इसको बहुत अच्छा माना है अभी कुछी दिन पहले मेरे आवास पर बिटेन के विदेश मंत्री आये थ दुनिया के लिए बहुत अच्छी है आपको आपको यह भी मालूम होगा कि कुछ दिन पहले उनीक विश्व विद्याले ने यह कहा कि यह तो भारत तो पहले ही शिक्षा का बहुत बढ़ा केंथा कैंब्री जैसे उन्वर्शिटी जो विश्व की तिन चार स्रेश्ट आट सो वर्ष पुरानी स्रेश्ट विश्व विद्याले में उसकी गणा होती है उन्होंने अपने एश्या हेड को बेज करके यहां पर हमको सम्मानित भी किया और फिर मेल बेज करके हमको निमंतरन दिया कि हम इस नई शिक्षा नीति को लेकर के आपकी पूरी धुनिया में जाना चाहते हैं सब मिल करके करना चाहते हैं क्योंकि आपकी बहुत बड़े रिफॉर्म के साथ तो मुझे लगता है कि साथ दुनिया का इस सबसे बड़ा रिफॉर्म वाली शिक्षा नीति होगी और इसले लोगों को अभी जहां कैमरीज ने वो किया अभी कुछ दिन पहले स्वंक्त अरब अमीरात के सिक्षा मंत्री जी के साथ हमारे द्विपक्षे मीटिंग हुई बहुत खुश हुए उन्होंने कहा कि हम अपने देश में आपकी इस नेति को लागो करना चाहते हैं को कुछ मदद करें चाहिए ऐस्ट्रेलिया हो और यहां तक कि कुर्शाओं के प्रधानमंत्री जी अभी एक कारेक्ट्र में में जब मेरे से जुड़े थे वेद और विश्वशांति में तो उसमें भी उन्होंने कहा कि यह जो नई शिक्षान नीति आई है आपके वह चांदार है तो उसको पूरी दुनिया सुईकार रही है मुझे भरोसा है कि जिस विश्वगुरु की कल्पना और मेरे देश के प्रधानमंत्री ने 21 सदी के स्वर्णें भारत की जो कल्पना की सुन्दर भारत सस्त भारत समर्द भारत सशक्त भारत आत्म निर्वर भारत औ जिस शर्ष्ट भारत को उन्होंने कहा कि में किन इंडिया डिजिटल इंडिया इसकिन इंडिया पर स्टार्ट पर इस्टेंट अप की उस रहता से योकर चाएगी और जो नई सिद्शन नीतिया ही वह नेश्नल भी है इन्टरनेश्नल भी है Mrs. Pod रूप में जहां हमारा देश ज्यान की महाशक्ति के रूप में पहले भी था मुझे भरोसा है यह जो नई शिक्षा नहीं थी यह आपके माध्यम से और फिर मेरा देश भारत ज्यान के महाशक्ति बनेगा और मैं एक बार आप सब के प्रती बहुत आबारी हूं या आप सब मुझे से जुड़े आभे भी किसी के मन में कोई प्रश्न होंगे कोई सवाल होंगे तो जरूर आप मुझे सीधे संबाद भी करें हम कोशिश करेंगे कि फिर दो बारा भी आपके साथ जूड़ सकें और मुझे जाते-जात आपको एक अच्छी खबारे देनी है कि हमारे देश के प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी जी को जिनके बिजनरी लीडर्सीब में देश बेवेन च्छित्रों में बहुत आगे बढ़ रहा है तो अमेरिका के राष्टपती जी ने कल ही उनको लीजन आफ मेरिट अवार्ड ज से हमारे देश के प्रधान मंत्री जी को वाज़ा है वह अवार्ड दिया है तो हम सब नोगा अपनी देश के यसोछी प्रधान मंत्री जी को देना चाहते हैं और एक बार भीर मैं अभी धंदन कर रहा हूं बहुत बहुत धने बाद नमस्क्रार